तो यहां पर देखते हैं इंटरफेस क्या होता है तो यहां पर देखते हैं इंटरफेस क्या है इसने पहले हमने अप्सक्राइट क्लास देबारे में बताया था प्रोव को तो यहां पर देखते हैं इंटरफेस क्या है इंटरफेस इसक्राइट सराफ अप्स्ट्राइट मिथर्स एंड कॉंस्टेंट वैरियेबल्स जिनको एक या एक से ज्यादा ट्लास देखते हैं अब आप्स्ट्राइट वैरियेबल्स होंगे जिनको एक या एक से ज्यादा क्लास प्विजिट उनको यूज करें अब इंटरफेस देंदर जो मिथर्स होंगे वह अप्स्ट्राइट मिथर्स होंगे इसतर अंतलब क्या हूँ आप इंटरफेस अचीव दहांड़ पर सेट अप्स्ट्राइट्स जब्स्ट्राइबल्स जते अब्स्ट्राइट क्लास में क्या था कि वहाँ पे 100% अब्स्ट्राइटसन अचीफ नहीं हो रहा था, थिसलिए यह जो है 100% अब्स्ट्राइटसन को अचीफ परहेंगा और जो वैरियेबल से हाँ पर होंगे वो सारे कॉंस्टेंट्स होंगे दूसरा इंटरफेस प्रुवाइड दा फंशनेलिटी आप दा मॉल्ट्पल इंटरिटेंस हम इंटरफेस दी हल्प से मॉल्ट्पल हें उट्लाइज पर सकते हैं इन्द जावा में बट ये धियान रहें जावान का एडवन आप यूज़ कर रहे हैं। जावात आप यहांod नापं रिपलाइज कर रहे हैं तो यहां पर हम जो है वह चाहर रहा है अई हमस्ह tan रहें हैं। to prepare method in both the है और उसता स्पेसिफायर जो होगा वोडिफाल्ट होगा दिफाल्ट एंड देल वाइड वाइड शो और यहां पर आप अपनी टोग्राम बॉडिफाइन तो यह आप जावा के एट वर्जिन में काम कर रहे हैं तो वहां पर आप आप स्ट्रेट और नॉन अपस्ट्रेट मि यह इसकी डिफायन कर सकते हैं बट यह जावा के एट वर्जिन पर इंप्लिमेंट हो ओगा इसके पहले वर्जिन थे वहां पर इंटरफेस्ट डिफिनेशन से ही थी कि इंटरफेस जाव कलेट्शन आप मोर दैन वन अबस्ट्रेट मिथर्स एंड कॉंस्टेट वर्यबर्स यह इसकी डिफिनेशन इंटरफेस की तो बट एट में आप पहुंसते हैं तो वहां पर यह आपका कंक्रीट विधर्ट आप डिजाइन कर सकते हैं अब एक जांपल देते हैं इंटरफेस तर कैसे इंटरफेस हम क्रिएट करते हैं इंटरफेस एंटर इंटरफेस नेम जिस नाम से अपर इंटरफेस बनाना चाहते हैं तो तो क्या हुआ यहां पर जिस नेम के पहले इंटरफेस की वर्ड यूज हो गया जिसों पहले आप स्ट्रैट लग गया वह स्ट्रैट्ट हो गया जिसे पहले सिंपल दिद दिया गया वह स्ट्रास हो गया तो इंटर्फैश नेम करली बेस्ट ओपन हुआ एंड मिया ओपन जैसे बताया आपको कि जो इसते मिघड़त होते हैं वो 100% आप स्ट्रेट होते हैं तो यह वाइड एंड सो बना दिया है इस विखर्ट से नहां बना बना दिया क्लास लिया, क्लास आयन देन क्लास ने जिस नाम से आप क्लास बनाना चाहते हैं इससे पता है आपको इंटरेटर सब यूज करते थे तो वहाँ पर इस्टेंट की वर्ड का यूज करते थे उस क्लास को इंटरेट करने के लिए यहां पर क्या है इस interface को implement दिया है उस class की responsibility है इस method के program body को define करने की तो क्या हुआ यहाँ पर concept आ रहा है किस्ता overriding का कि हम इस method को यहाँ पर override कर रहे हैं तो जो class इस method को override कर रही है उस class के responsibility है इस method की program body define करने की तो हमने यहाँ बिलिखा divide सो एक मैसेज दे दिया system.out.println method of interface और ही हमारी यहाँ प्लासमा दोगे अब अपने आते हैं मेर्ट क्लास में class मेर्ट ट्वेंटी और यह open किया पब्लिक इस्टैटिक वाइड मेर्ट इस्ट्रिंग अर्गुमेंट्स हमने यहाँ पर शॉट में psvm लिद दिया है बड़ जब आप टाइप करेंगे तो पूरा पब्लिक इस्टैटिक वाइड मेर्ट आप टाइप करेंगे अब नीचे हमने इस प्लासमा अबजेट क्रेट किया सीवन ओबी एक्वल तो अबजेट नेम निव सीवन अग अबजेट नेम एंड कॉल्ट अमिधाड तो आप जेट डॉट शो अंधुआ हमारा में और प्लास सेप जिया प्रोगाम को सीवन डाट जावा नाम से सरी में तंटी जावा से कंपाइल किया क्या प्रोगाम कंपाइल होगा नहीं प्रोगाम आपकंपाइल नहीं होगा तो कि यहां पर दिस इस दा अप्स्ट्रैक्ट में था आप यहां पर चाहे अप्स्ट्रैक्ट public लिखे और चाहे ना लिखे यह by default आप strict है by default यह public है बट यहाँ तो यह by default public है नहीं तो आपको यहाँ पे public keyword का use करना होगा अब यहाँ public बिती आपने अब आफा प्रोग्राम compile हो जाएगा और execute भी हो जाएगा सोज में आया कि जो आप यहां पर आप मेड़की उसा करिए और चाहणा करिए पबली की वर्ड करिए यां करिए यहां नकरिए जो आप इंप्लिमेंट कर रहे होंगे जहां के इस मेफ प्रोग्राम बोडी आप डिफाइन कर रहे होंगो और वहां पर पब्लीक कीवर्ड यूज करना होगा अधरवाइब को गाम आपका कंपाइंड टाइल पर इना देगा तो यह हुआ कैसे हम मिधाड पर यहां उप्लाइज रखते हैं इसी में देते हैं इसके वैरियेबल को यूज करना है तो वैरियेबल आप कैसे यहां पर और यह है सब कुछ वारे पास बना हुआ है और हम नहीं यहां पर जस्ट राइट दा एक वैरियेबल लिया इंटीजर एक वैरियेबल टू 75 और सिस्टम डाट आउट डाट प्रेंटलेंड वैलू आफ यूज आफ यूज यह बन बंद है आपजेट बना हुआ है वरन कराईगी प्रगाम आपका कंपाइल हुआ और रण हो जाएगा तो अब महां लेज़ेद यहां थोस चेंज करते फाइन इतना हो गया कंपाइल किया और आप्र प्रोग्राम रण हो गया अब थोस चेंज करते हैं यहां निखा ह और जैसे आप प्रोग्राम कम्पाइल करेंगे चेव कंपाइल टाइब में आप वहरा देखा क्योंकि ये इस था जो मेंबर है ये बाइडिफॉल्ट सप्लाइब है एंड इसाटिक है आप चाहेड़ लिखे है और चाहेड़ ना लिखेए है तो अब इसके बतार यहां पर ऐसे लिद्धे a++ तो यह भी गरत हो गया यहां यहां पर डायट कजी वैलू को एड़ करना चाहते हैं तो यहां पर जिसे रिखा हुआ है यह हमने यहाँ पे a plus a plus 5 ऐसे कर दिया तो यह अब जो है diet value को add कर देगा 75 पे 5 आड़ करते 80 आपको 2 आड़ कर देगा तो यह समझ में आया यहाँ जो इसने variables होंगे by default final होंगे और static होंगे जब variable आपका final है तो इसनी value को आप change लेका सकते हैं तो यह समझ में आपको आगया होगा कि interface के method ऐसे होते हैं और variable ऐसे होते हैं अब इसने और जांपक अगले lecture पे देखेंगे Thank you so much